तो दोस्तों ये है plants के ऐसी fertilizer जो आपको कहीं भी नहीं जाना पड़ेगा आपको सारे fertilizer आपके kitchen से ही मिलेंगे तो ये एक ऐसी fertilizer है जो आपके garden में आपके plants के लिए जड़ी बूटी का काम करेंगे तो आईए एक एक करके मैं बता देती हूँ कौन से ऐसे वेटलाइजर है जो कि आप बना सकते हैं दोस्तों आज मैं आपको ऐसी 10 लिक्विट खादे बताने जा रही हूँ जिसको देने से आपके प्लांट में बहुत अच्छे से ग्रोथ होगी और उन्हें तागत मिलेगी ये ऐसी 10 लिक्विट खादे हैं जो आपके पौधों में जान डाल देगी दोस्तों अक्सर हम देखते हैं अपने प्लांट में हमारे प्लांट की ग्रोथ रुख जाती है या पत्ते यलो होने लग जाते हैं फूल नहीं आते फल नहीं आते तो ऐसे में हम चाते हैं कि जल्दी से कोई जो ऐसी खाद है जो हमारे पौधों में जान डाल दे या बहुत अच्छे से response करे तो ये ऐसी 10 liquid खादे हैं जो जल्दी से हमारे plant में बहुत अच्छा result देती है liquid खादे जल्दी response देती है बजाए की आपकी dry खाद की जगह दोस्तों इसमें जो nutrition होते हैं वो जल्दी से हमारे plant में मिल जाते हैं ये 10 ऐसी खादे हैं जो कि आपके पौधों में जो भी problem होती है चाए वो insects को लेके हो चाए ग्रोध को लेके हो पीली पती हो फूल नहीं आरे फन नहीं आरे तो जो बहुत जल्दी response करती है ये खादे दोस्तों जो ये आप एक खाद देख रहे हैं liquid form में इन्हें मैंने आपके kitchen से ही आई मीन आपकी घरेलो चीजों से ही मिलकर मिलाकर बनाया है और इन्हें मैं किस तरीके से यूज करूंगी आप इसको बदल बदल के अपने plants में दे सकती हैं जैसे कि आप 10 days में अपने onion peel fertilizer दे दीजिए second 10 दिन में आप इसको orange peel fertilizer दे दीजिए जिससे मैंने ये चीजे बनाई है किस तरीके से मैंने इन्हें रखा है और कितने दिन तक रखा है कितना पानी मैं dilute करके अपने liquid खाद को अपने plants में देती हूं और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं इस तरीके की वीडियोज वगेरा अपलोड करती रहती हूं DIY से रिलेटेड या आपके plants से रिलेटेड या fertilizer से रिलेटेड तो वीडियो में बहुत अच्छे से देखिए पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है किस तरीके से आप अपने kitchen waste से अपने liquid खाद बनाएं दोस्तो जो first fertilizer है हमारा वो है orange peel fertilizer जो कि मैंने संत्री के छिलकों से बनाया है आप इसमें मौसमी के छिलके भी यूज कर सकते हैं जैसे कि बहुत सो लोग मुसे पूसते हैं तो दोस्तो ये भी एक best fertilizer है इसमें vitamin C और iron होता है जो कि हमारे plants में बहुत अच्छे से growth करने में help कर है liquid fertilizer है तो बहुत जल्दी आपकी plant में response भी करता है इसे हमें कैसे बनाना है आप देख सकते हैं ये orange के चोटे-चोटे टुकडे हैं तो आप जब भी कभी भी liquid fertilizer बनाए ना तो हमेशा fruit या vegetables के चोटे-चोटे टुकडे कर लीजिए उससे क्या होता है जल्दी पानी में डेल इस गंटों के लिए पानी में और आप पानी का color देखिए बिल्कुल change हो गया है इसे हमें कैसे देना है इसे हमें लेद देना है ये देखिए 48 hours के लिए आप इसको ऐसे बिगो के रख दीजिए छोटे-छोटे टुकडों में कर लीजिए उसके बाद ऐसे हम छनी में पानी इसे छान लेंगे और हम इसको इसमें 2 glass और plain water dilute करेंगे गए इस तरीकी से मैं इसमें पानी जो है वो डेलीट कर लूँगी यह organic fertilizer है अगर थोड़ा पत पानी उपर नीचे हो भी जाता है तो कोई फरक नहीं पड़ता है मैंने फिलाल इसमें एक ग्लास पानी ही डेलीट कर नहींड Sumrone इंदे राखियं होता है जो कि आपके फ्रूटिंग प्लांक्त के लिए बहुत अच्छा होता है जिन प्लांटको प्लाइशियम की बहुत जर्वत होती तो यह उन्हें बनाना पी फेस्टीक सी जैसे हमारे इस तरीके से आप मैं आपको बता देती हूँ जब भी कभी भी कोई फ्रूड या वेजिटेवल लें इसके छोटे-छोटे ऐसे स्लाइस कर दीजिए सीजर की हेल्प से ताकि यह जल्दी पानी में डेल्यूट हो जाए अच्छे से इनकी नुटिशन जो है वो पानी में आ जाए और उसक तरीके से ही मैंने इसको बनाया है 48 आर्स के लिए मैंने इसको डिप करके रख दिया था तो आप देखिए इसका भी कलर चेंज हो गया इसमें बहुत अच्छा पॉटेशियम होता है जो कि आपके फूल वाले प्लांट के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है जैसे कि आ इस तरीके से आप बिना चाने दोस्तों बिल्कुल यूज नहीं करना है नहीं तो आपके प्लांट में फंगस लग जाएगी तो हम इस तरीके से इसमें और प्लेन वार्टर लगभग एक बलास और डेली उट कर लेंगे तो यह हमारा हो गया लिक्विट फर्टिलाइजर त अगर आप इस लिक्विट फर्टिलाइजर का यूज करेंगे दोस्तों मैंने इसको कैसे बनाया है आप यह देखिए जो अनियन के जो यह छिलके होते है ना इसकी हमें अंदर वाली परत नहीं लेनी है हमें इसका ऐसे ड्राइ पोर्शन जो बिल्कुल उपर वाली लेयर है इस चीज से हमने इसको मिलकर बनाया है तो इसे आप लगभग 48 आर्स के लिए इस तरीके से डिप करके रख लीजिए दो देखिए कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा और यह आपके फूलो वाले प्लांट में जैसे कि आपका रोस प्लांट हो गया आपका गुड़हल का प् देखिए आप जैसे सुखा लीजिए यह प्यांच के पतों को और अच्छे से सुखाने के बाद मेरे मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है लगबात दो दो चममच आप अपने प्लांट में दे सकते हैं बहुत अच्छा रिस्पोंस आता है इसका आपके फ्लावरिंग प्लां तैयार हो गया और आपके प्लांट में देने के लिए बिलकुल ट्रेडी है नेक्स्ट है दोस्तों हमारा टी फर्टिलाइजर जो की एंपिक का बहुत अच्छा सोर्स है हमारे प्लांट में बहुत अच्छी ग्रोथ करता है अगर आपके पास सरसों की खली नहीं है तो आप इसे हमें कैसे यूज करना है दोस्तों आपकी जो चाय पत्ती होती है यूज टी उसे हमें दो से तीन बार अच्छे से धो लेना है उसका शुगर उसका मिल्क निकाल के और उसमें अगर अध्रक वगरा रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है मुझे बहुत सारे लोग सुखा लीजिए इसका साइस भी बढ़ गया है यूज कि यूज टी है धूप में तीन से चार दिन अच्छे से सुखाने के बाद आप इसे इस तरीके से डाल सकते हैं अपने एक ग्लास पानी में लगबग चार चमस डाल दीजे क्योंकि यूज टी है और अगर आप अब या प्लांट में जस्कतवां कहल चार चपाने बहुत अच्छा चार लाद हवी कह स्वाखतो है इसे देखए इस तरह के से च चाननी से चान हम मेंशा कोई भी फर्टिलाइजर यूज करें चनी से छानना बिल्कुल न भूलें और उसके बाद हम कर देंगे इसमें प्लेन वाटर डेलियूट तो इस तरीके से हमने पानी डेलियूट कर लिया अब यी फर्टिलाइजर रेडी है तो यह हमारा राइज वाटर का मतलब आपके पौधों के लिए राइजर यूज कर सकते हैं जब भी आप और उसे वाश करते हैं तो उस पानी को आप फहेखिये मत उसे आप अपने प्लांट में यूज कीजिए बहुत ही अच्छा रिस्पांस करता है आपके प्लांट्स में इसे भी हम इस तरीके से देखिये आ तो इस तरीके से आप च्छान के दिए जिसका पानी पानी आपको देना है इसमें हमें प्लेन वाटर डेली उट कर देना है तो यह भी बहुत अच्छा आपके प्लांट में आपकी ग्रोथ के लिए आपके प्लांट की आपके प्लांट को हेल्दी रखने के लिए बहुत ही अ यहाँच वह जब इसे माफटेसियम होता है बहुत अच्छा सोर्स है आपका बैंच पर्टेसियम का हिसम् había जरूट होती है तो उन प्लांट को आप दे सकते हैं। और ये देखिए आप जितने भी flowering plant हो, fruiting plant हो, आपके vegetable वाले plant हो, आप उन्हें दे सकते हैं, ornamental plants को भी दे सकते हैं, indoor plants जो आपके होते हैं, तो इस तरीके से देखिए, ये plant का भी देखिए, color बिल्कुल change हो गया है, इसे भी हमें इस तरीके से ही छान लेंगे, ये हो गया हमारे plants के लिए, next है दोस्तो हमारा ये दाल, दाल जब हम धोते हैं, जैसे राजमा वगरा भीगा के रखते हैं रात को, तो उसका पानी हो गया, या वैसे भी आप दाल जब use करते हैं, बनाने के लिए, तो उस टाइम जो उसका पानी वगरा होता है, उसे दोस्तो ब इसको मैंने 48 hours के लिए रख दिया था, अब आप देखिए इसका color भी change हो गया है, तो मैं इसे भी इस तरीके से ही छान के और पानी डेल्यूट करने के बाद अपने सभी flowering plant में, fruiting plants में आप इने दे सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा, आपके plants में growth करता है, उन्हें green insects वगर का attack है, तो आप इस fertilizer को use कर सकते हैं, आपको lesson की छिलके होते हैं, उनको use करना है, 48 hours के लिए आप इसको रख के, और आप देखिए इसमें color change हो गया, और smell आ रही है, इसकी smell से चीटियां वगरा दूर भाग जाती है, तो आप इस तरीके से देखिए, इसे चान लीज fertilizer आपके kitchen वे, यह है दोस्तो butter milk fertilizer, butter milk fertilizer क्या होता है, हमारी एक छाच टाइप की होती है, या तो आप छाच ले लीजिए, या आपके घर में अगर दही है, तो यह देखिए मैंने लगबग 2 चम्मस दही, इस एक ग्लास पानी में मिलाऊंगी, और इसको अच्छे से ऐसे करके यह दही जो है वो पुरानी है, तो आप old जो दही हो, जो पुरानी दही हो, उसको use करें, और उसमें आप plain water dilute करने के बाद, इसे use कर सकते हैं, तो आप देखिए मैं इसमें plain water dilute कर दूँगी, तो इस तरीके से आप इसे एक ग्लास बनाके लगबग 2 चम्मच, आप अपने कड़ी पते के प्लांट में दीजिए, और जितने भी आपके फ्लावरिंग प्लांट में दे सकते हैं, शाम के टाइम दीजिए, हर एक fertilizer को गुडाई करने के बाद, तो बहुत अच्छा response करता है, आप यह देखिए, इस तरीके से इसका form हो गया है, तो कड़ी पते के लिए जो यह fertilizer है, बहुत अच्छा काम करता है, इसे एक pesticide भी कह सकते हैं, पेस्टिसाइड का काम भी करता है, और ऐसे fertilizer का काम भी करता है, तो बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं, कि बटर मिल्क fertilizer कैसे बनाएं, तो देखिए दोस्तों, कितना अच्छा fertilizer बन गया, जो कि हमार लहसन वगयरा, उनके लिए बहुत अच्छी होती है, तो उनमें आप इसको लगभग एक ग्लास पानी में आप इसका दो चम्मच मिला लीजे, और ये दोस्तों ठंडी आपकी होती है खाद, इसे आप गर्मियों में भी यूज कर सकते हैं, जैसे गर्मियों में हम खाद दे लिए और लगभग इसको आप रख सकते हैं, बारा घंटे के लिए तो जिसके जितने भी नूट्रिशन होंगे ना वो इसमें आ जाएंगे, और आप इसमें एक ग्लास दो ग्लास पानी और डेलूट करने के बाद अपने प्लांट्स में दे सकते हैं, जिसमें पॉटेशिय में यूज़ कर सकते हैं, उससे आपकी खाद बन जाएगी, तो देखे हैं ना किचन वेस्ट के कितने फायदे, जो कि एक एक चीज आपके सब चीज में यूज़ हो रही है आपके प्लांट्स में, तो हम इसे क्यों फैक हैं, क्यों अपना इंवायर्मेंट खराब करें, तो आशा करती हूँ, आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा, मिलती हूँ ऐसी ही किसी इंफोर्मेटिव टॉपिक के साथ, तब तक के बअपई टीक ये एफी गार न एंट कीप गार नएगी